Very good afternoon dear aspirants, welcome to SSC Adda. This is mentor Saurabh Singh and I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और आपकी प्रिपरेशन भी ज़बरदस्त चल रही है। इसी बात के साथ शुरू करते हैं आज का ये लाजवाब सेशन, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं Syllogism के कुछ बेहतरीन सवाल जो हमारे NTPC एग्जामिनेशंस के लिए और बाकी और भी एसएससी के एग्जाम्स के लिए या फिर कोई भी स्टेट एग्जाम्स हो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। कुछ नियम देखेंगे, कुछ क्वेश्चन देखेंगे जो हमारे लिए बहुत बेहतरीन होंगे। शुरू करते हैं पहले सवाल से। एक बार फटाफट मुझे कंफर्म कर दीजिए कि मैं आपको ऑडिबल एंड विजिबल हूं। दूसरी बात ये भी कंफर्म कर दीजिए कि आ, मेरी आवाज़ आप तक प्रॉपरली पहुंच रहे हैं। ओके, हाँ जी, ठीक है। Syllogism एक ऐसा चैप्टर है जो कि I don't think कि कोई भी ऐसा एग्जामिनेशन होगा जहां पे नहीं पूछा जाता है। Syllogism तमाम एग्जाम्स में, आप कुछ भी एग्जाम देने जाओगे, कोई भी जॉब वाली एग्जाम देने जाओगे गवर्नमेंट सेक्टर में खास तौर पे, तो वहां पे आपको इस चैप्टर से सवाल हमेशा मिलेंगे, हमेशा। मतलब इसके बिना एग्जाम नहीं हो सकता। या मैं बात करूं एनटीपीसी की, या फिर मैं बात करूं एसएससी के तमाम एग्जाम्स की, या फिर मैं किसी भी स्टेट के अंदर की एग्जाम्स की बात करूं, तमाम परीक्षाओं में आपको एनटीपीसी के या फिर एसएससी के या फिर बैंक के भी, बैंक में तो खैर इसका बहुत ही अच्छा लेवल का सवाल पूछा जाता है, इस चैप्टर से सवाल हमेशा देखने को मिलते हैं। सो आइए देखते हैं कुछ सवाल यहाँ पे जो सवाल हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। बिल्कुल देवव्रत, मैं आपके कमेंट पढ़ रहा हूँ, बिल्कुल पढ़ रहा हूँ मैं आपके कमेंट। ठीक है, चलिए पहला सवाल मैं आपके स्क्रीन पे दे रहा हूँ, फटाफट आप सभी को जबरदस्त तरीके से इसको आंसर करना है और एक्यूरेसी का ख्याल रखिएगा, हड़बड़ी में जल्दी से गलती मत कीजिएगा इसे। शुरू करता हूं मैं और बात करता हूं यहाँ पे पहले सवाल की। पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है। यहाँ पे कह रहा है चार स्टेटमेंट दिए गए हैं और चार निष्कर्ष दिए गए हैं, उसके बाद हमारे पास चार विकल्प भी दिए गए हैं। आपको चेक करना है किस इस सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा। ओके, जल्दी से। पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है। Some red are blue, some blue are grey, all grey are white, no white is a black. ये बोला गया आपको, हिंदी में भी सवाल लिखा गया है ताकि किसी को भी तकलीफ ना हो। किसी भी लैंग्वेज, दोनों ही लैंग्वेज आपके पास रखे हुए हैं ताकि एनटीपीसी के जो भी तैयारी करने वाले बच्चे हैं उनको कभी भी तकलीफ ना हो यहाँ पे। ओके, चलिए, सो मैं पहला सवाल सॉल्व करता हूं। आपकी तरफ से अभी तक आंसर आना शुरू नहीं हो पाया है। जल्दी से वेन डायग्राम बनाएं और जल्दी से इस सवाल का आंसर करें। इस सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से एक बार सेशन को शेयर भी कर दीजिए प्लीज। सबसे पहले आंसर दिया है भारती ने, उन्होंने कहा है ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा सर, आइदर थ्री और फोर करेक्ट आंसर होगा। देखते हैं, <clears throat> ओके, शुरू करते हैं। यहाँ पे पहला सवाल मैं सॉल्व कर रहा हूं। यहाँ पे बोला गया some red are blue, that means कि यहाँ पे हमारे पास रेड है और ये क्या है, ब्लू है। कुछ रेड ब्लू हैं और कुछ ब्लू जो है वो क्या है, ग्रे है। ऐसा कर दिया आपने। उसके बाद कह रहा है ऑल ग्रे आर व्हाइट, सभी ग्रे क्या है, व्हाइट है, ठीक है। और यहाँ पे कह रहा है नो व्हाइट इज ब्लैक, और कोई भी व्हाइट जो है वो ब्लैक नहीं है। ये आपका पूरा तरह से वेन डायग्राम तैयार हो चुका है, ठीक है। ये जो है यहाँ पे ब्लैक दर्शा रहा है एक बार बी, और यहाँ पे जो हमारे पास बी दिख रहा है आपको ये ब्लू को दर्शा रहा है, ठीक है। यहाँ वाला जो बी है वो क्या कर रहा है, ब्लू को दर्शा रहा है, ठीक है। ये आपका ब्लू हो जाएगा। तो यहाँ पे एक ही लेटर से अगर दो दो आपके पास रहेंगे, एक एक लेटर से अगर दो दो आपके पास वहां नजर आते हैं आपको अगर वर्ड, तो उसमें दोनों को ही लिख दिया कीजिए, या फिर किसी एक को एटलीस्ट लिख दिया कीजिए ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। निष्कर्ष के मामले में अगर बात करना शुरू करें तो सबसे पहला निष्कर्ष यहाँ दिया गया है नो ब्लैक इज ग्रे, बोला कोई भी ब्लैक ग्रे नहीं है। अब जाहिर सी बात है पूरा का पूरा जो ग्रे है वो किसके अंदर है, व्हाइट के अंदर है, और पूरे व्हाइट का रेस्ट्रिक्शन, पूरे व्हाइट का प्रतिबंध जो है वो वहां पे ग्रे से है, मतलब पूरे व्हाइट का प्रतिबंध जो है वो ब्लैक से है, और पूरा का पूरा ग्रे जो है व्हाइट के अंदर है, इसका मतलब पूरे ग्रे का प्रतिबंध भी किससे है भाई, ब्लैक से है। अगर नो व्हाइट इज ब्लैक है तो नो ग्रे इज ब्लैक भी क्या होगा, बिल्कुल यहाँ पे सही होगा, या फिर नो ब्लैक इज ग्रे भी क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। पहला बिल्कुल करेक्ट आंसर है यहाँ पे, पहला बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दूसरे की तरफ चलते हैं, सम ब्लू आर व्हाइट बोला गया, क्या बोला गया, सम ब्लू आर व्हाइट बोला, कुछ ब्लू ऐसे हैं जो व्हाइट हैं। हम आराम से देख पा रहे हैं कि हमारे जहां वेन डायग्राम बनी हुई है उस ब्लू का जो पार्ट है, ब्लू का जो क्षेत्र है वो व्हाइट में दिखता हुआ जा रहा है। दैट मींस हमारे पास सेकंड क्या है, बिल्कुल ट्रू है, कुछ ब्लू जो है व्हाइट में दिख रहे हैं। स्टेटमेंट नहीं बोला गया था वहां पे, ठीक है ना। चलिए, वहां बोला गया था all some blue are grey and all grey are white, तो व्हाइट जाहिर सी बात है ब्लू में आएगा ही आएगा। दूसरा बिल्कुल सही है। तीसरे की तरफ चलते हैं, सम ब्लैक आर रेड, बोल रहा है भाई कुछ ब्लैक रेड हैं। अब यहां पर ब्लैक और रेड में ये आपका रेड है सबसे पहला एलिमेंट जो दिख रहा है आपको, तो ब्लैक और रेड में कोई रिलेशन नहीं है। अगर ब्लैक और रेड में कोई रिलेशन नहीं है तो इसके बारे में कोई भी वास्तविक निष्कर्ष नहीं कह सकते हम लोग। और यहाँ पे चौथा निष्कर्ष जो है वो भी ब्लैक और रेड के बारे में कह रहा है, ये भी क्या हो जाएगा, रॉन्ग। लेकिन हम देखेंगे यहाँ पे तो यहाँ पे सम है और यहाँ पे नो है। जब सम और नो का कॉम्बिनेशन होता है तो हमारे पास एलिमेंट अगर सेम है और दोनों गलत हैं और सम और नो का कॉम्बिनेशन है तो ये क्या कहलाता है, आइदर और। तो हमारे पास ये क्या आंसर क्या हो जाएगा, only first and second and either third and fourth true. That means कि आइदर और यहां लग जाएगा तीसरे और चौथे में। इसका मतलब क्लियर है कि ऑप्शन नंबर सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। पर्सनल मेल कह रहे हैं सर एनटीपीसी का स्टा, बैच स्टार्ट कीजिए। बिल्कुल एनटीपीसी के बारे में बताऊंगा मैं, एनटीपीसी कौन सी बैच अभी आने वाली है, बस बने रहिए। अभी कुछ सवाल करते हैं, सवाल के बाद आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दूंगा मैं कि एनटीपीसी की बैच कब शुरू होगी, कितने बजे शुरू हो रही है। बहुत जल्द ही बैच शुरू होने वाली है एनटीपीसी की, ठीक है। आई होप सभी का आंसर सही होगा। यहाँ पे option number C correct answer है, देख लीजिए आप। संजू आपका ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, आपने सिर्फ यहाँ पे बोला है कि पहला और दूसरा सही है, जबकि यहाँ पे तीसरे और चौथे में भी आइदर लग रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर दूसरा आपके स्क्रीन पे आ चुका है और इसका समय शुरू कर दिया हूं मैं। जल्दी से सवाल को सॉल्व कीजिए प्लीज।
जल्दी जल्दी। All gold are platinum, no platinum is silver, some diamonds are silver. बहुत सिंपल सिंपल यहाँ पे स्टेटमेंट दिए गए हैं, बहुत सिंपल स्टेटमेंट है, कठिन स्टेटमेंट कहीं भी नहीं दिए जा रहे हैं। हाँ, स्टेटमेंट में यह है कि मैंने चार स्टेटमेंट रखा था पिछले वाले सवाल में, जो थोड़ा सा बल्कि हो जाता है, थोड़ा भारी होता है, आपके माने वजन में भारी होता है, बाकी सवाल आपका कठिन नहीं था, सवाल बहुत ईजी था। ठीक है, आइए इसको ड्रॉ करते हैं। All gold are platinum, no platinum is silver, ये आपके पास सिंपल वेन डायग्राम हो गया। Some diamond are silver, that means diamond यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, वेन डायग्राम क्लियर है सभी को। अब यहाँ पे निष्कर्ष की तरफ झांकते हैं, देखते हैं निष्कर्ष क्या कह रहा है। पहला निष्कर्ष कहता है सम डायमंड आर गोल्ड, कुछ डायमंड जो है वो गोल्ड है। यहाँ डायमंड और गोल्ड में रिलेशन ही नहीं है। अगर डायमंड और गोल्ड में रिलेशन नहीं है, that means हमारे पास पहला रॉन्ग हो गया। ठीक है, पहला क्लियरली रॉन्ग हो चुका है। दूसरा, सम डायमंड्स आर प्लेटिनम, बोल रहा है कुछ डायमंड जो है प्लेटिनम है, ये कहना भी बिल्कुल पाप होगा, तो दूसरा भी क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तीसरा कह रहा है सम गोल्ड आर सिल्वर, बोल रहा है कुछ गोल्ड ऐसे हैं जो सिल्वर हैं, ये भी कहना बिल्कुल गलत हो जाएगा। और चौथा कह रहा है नो सिल्वर इज गोल्ड, बोल रहा है कोई सिल्वर गोल्ड नहीं है, ये कहना बिल्कुल सही होगा। That mean चौथा क्या होगा, only fourth follows, that means option number C यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बिकॉज कहा गया नो सिल्वर इज गोल्ड, कोई भी सिल्वर गोल्ड नहीं है। क्लियर है बात सभी को? इस बार सभी का आंसर क्या है, बिल्कुल सही आ रहा है ऑप्शन नंबर सी। बहुत बढ़िया, इस बार आप सभी ने सही आंसर किया है, बहुत बढ़िया। इसी तरीके से सीखना है, इसी तरीके से इंप्लीमेंट करना है। ऑलरेडी मैंने Syllogism कई बार पढ़ा चुका हूं, मैं फिर भी पढ़ाऊंगा मैं इस बैच में भी। ठीक है, फिलहाल आपको नाइन पी एम में मेरी क्लास जो है डेली चलती है एनटीपीसी वाली, यूट्यूब पे हर दिन नाइन पी एम में मिला करता हूँ यूट्यूब पे, वहाँ कॉन्सेप्चुअल डिस्कशन चल रहा है फिलहाल कैलेंडर चैप्टर का, तो आप चाहें तो कैलेंडर चैप्टर को ज्वाइन कर सकते हैं आज से, लेकिन पिछले क्लास के को एक बार रिवाइज कर लीजिएगा प्लीज। आगे बढ़ता हूँ, सवाल नंबर तीसरा आपके स्क्रीन पे है। इस बार कहा गया है no watch is cycle, no cycle is bike and some auto is bike. Statement में नो नो का यहाँ पे कंडीशन डाला गया है, मतलब कि रेस्ट्रिक्शन लगा रहेगा शुरुआत से ही। ठीक है, मिस्टेक नहीं करना है, बहुत ध्यान से सॉल्व कीजिए सवाल को। बोल रहा है नो वॉच इज साइकिल, कोई भी वॉच साइकिल नहीं है और कोई भी साइकिल जो है वो क्या नहीं है, बाइक नहीं है। ठीक है, ये दोनों ही एलिमेंट में प्रतिबंध लगाया गया है। And some auto are bike, बोल रहा है कुछ ऑटो ऐसे हैं जो बाइक हैं, कुछ ऑटो के पार्ट बाइक में कॉमन होंगे। ठीक है, अब निष्कर्ष कह रहा है, निष्कर्ष पहला, नो बाइक इज वॉच, बोला कोई बाइक वॉच नहीं है। ध्यान रखिएगा कि एलिमेंट ऑफ जो वॉच यहाँ पे है या फिर बाइक यहाँ पे है, इन दोनों में प्रतिबंध नहीं लगा हुआ है। वॉच का प्रतिबंध जो है साइकिल से और साइकिल का प्रतिबंध बाइक से, लेकिन वॉच जो है वो बाइक को जानता ही नहीं है, मतलब कि यहाँ पर क्या है, नो रिलेशन है। जब भी किसी दो एलिमेंट में रिलेशन नहीं होते हैं तो उनके बीच के वास्तविक निष्कर्ष को हम सही नहीं कहते। तो यहाँ पहला क्या हो जाएगा, रॉन्ग। अगर पहला रॉन्ग है तो नन फॉलोज कहना यहाँ पे हो सकता है सही हो जाए, वैसे हम देखते हैं, अभी आगे चेक कर लेते हैं। बोला नो बाइक इज साइकिल, बोला कोई बाइक साइकिल नहीं है, ये तो बिल्कुल सही है। अगर कोई साइकिल बाइक नहीं है तो कोई बाइक भी साइकिल नहीं हुआ, दूसरा बिल्कुल सही है। और दूसरा सही मतलब हम ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी और यहाँ पे option number A correct wrong कर सकते हैं, बिकॉज नन फॉलोज तो नहीं हो सकता अब यहाँ पे।
अब यहाँ पे कम से कम एक तो सही हो चुका है, तो ऑप्शन से भी आप कैंसिल ऑप्शन कैंसिलेशन कर सकते हैं। ऑप्शन ए और बी कैंसिल आउट हो चुका है। आगे बढ़ते हैं। सम साइकिल आर वॉचेस, बोल रहा है कुछ साइकिल ऐसे हैं जो वॉचेस हैं, वॉच हैं, ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा भाई, साइकिल का प्रतिबंध लगा हुआ है वॉच से, तो ये तो हम नहीं सही, सही कह सकते। तीसरा यहाँ पे गलत हो चुका है। चौथा, ऑल बाइक्स आर वॉचेस, बोला सारे के सारे बाइक जो है वॉच हैं, ये तो कहना बिल्कुल गलत हो जाएगा, दैट मींस ये आपका रॉन्ग हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे बाइक वॉच यहाँ भी, बाइक वॉच यहाँ भी, लेकिन यहाँ पे नो है और यहाँ पे ऑल है, तो पहले और चौथे में आइदर नहीं लग सकता। रीजन क्या है, ऑल और नो के कॉम्बिनेशन में आइदर नहीं लगाया करते हैं हम लोग, और एलिमेंट सेम रहेगा, दोनों गलत हो जाएगा तब भी। ये आइदर और का एक्सेप्शन केस है, इसको याद रखिए प्लीज। पहला और चौथा जो होगा आइदर नहीं होगा, आइदर नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आइदर क्यों नहीं होगा, बिकॉज ये एक्सेप्शन केस है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर, नन ऑफ दिस। क्लियर है बात सभी को? नन ऑफ दिस यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा इस सवाल का। ठीक है, क्लियर है बात। आगे बढ़ें, अगला सवाल दे रहा हूं मैं आपके स्क्रीन पे। सवाल नंबर चौथा आपके स्क्रीन पे आ चुका है और इसका भी समय आपका शुरू हो चुका है। मोस्ट सीपीयू, मोस्ट वर्ड का इस्तेमाल किया गया है। एनटीपीसी की परीक्षाओं में हमेशा देखा जाता है कुछ इस तरह के वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं जो नॉर्मली सिंपली नहीं देखे जाते। जो चार शब्द हमारे पास होते हैं Syllogism में, some, some not, no and all, इसके अलावा भी कई बार वो कुछ और शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, मतलब सेकेंडरी कीवर्ड का इस्तेमाल कर दिया करते हैं। यहाँ पे कहा गया most CPUs are keyboards and no keyboards are mouse and all mouse are CPU, ये कहा गया आपको। जल्दी सॉल्व करें इस सवाल को प्लीज, जल्दी सॉल्व कीजिए प्लीज प्लीज, जल्दी जल्दी जल्दी। डन, सभी का हो गया। कह रहा है कि मोस्ट सीपीयू, मोस्ट मतलब क्या होता है सम, इसका मतलब क्या हो जाएगा सम, इसका मतलब क्या हो जाएगा some. Most of the student are intelligent, इसका मतलब क्या है अधिकतम बच्चे जो है यहाँ पर वो इंटेलिजेंट हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि सारे के सारे इंटेलिजेंट हैं, सम लेंगे इसको हम, क्या बोलेंगे सम। तो सम सीपीयू आर कीबोर्ड का मतलब ये है कि ये आपका सीपीयू है और ये कीबोर्ड है, some CPU are keyboard. No keyboard is mouse बोला गया, ये आपका माउस का हो गया, कीबोर्ड और माउस में प्रतिबंध लगा हुआ है और सारे के सारे माउस जो है वो सीपीयू है। दैट मीन इसका मतलब क्या हो गया, वेन डायग्राम कैसे ड्रॉ करना पड़ेगा हमें, इस वेन डायग्राम को ड्रॉ करने के लिए हमें ये करना होगा, हम इसको ऐसे ड्रॉ कर नहीं सकते, दैट मीन यहाँ पे ऐसे ड्रॉ करेंगे, some CPU are keyboard हो गया, and no keyboard is mouse है और all mouse are CPU, that means mouse जो रहेगा वो यहाँ पे रहेगा और माउस और कीबोर्ड में प्रतिबंध लगा रहेगा। ये आपका वेन डायग्राम हो गया, बिकॉज हमारे पास जो माउस है उसको सीपीयू के अंदर रखा गया है, ध्यान रखिएगा, बहुत बढ़िया वेन डायग्राम बना है ये वाला। तो ऐसे नहीं बना सकते, जो यहाँ पे बनाया हमने इधर से नहीं जा सकते, तो ये कैंसिल आउट है। ये आपका वेन डायग्राम जो होगा बिल्कुल सही होगा, आपका माउस जो है वो सीपीयू के अंदर रहेगा, उसके बाद यहाँ पे हमारा कीबोर्ड से प्रतिबंध लगाएंगे हम माउस का। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। सम कीबोर्ड्स आर सीपीयू बोला, कुछ कीबोर्ड सीपीयू हैं, ऑफकोर्स ये वाला जो कीबोर्ड है वो सीपीयू के अंदर देखा जा रहा है, तो पहला बिल्कुल सही है। अगर पहला सही है तो भाई दूसरा और तीसरा सिर्फ कैसे सही कह सकते हैं, या फिर ऑप्शन नंबर डी भी यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा। ये स्मार्ट अप्रोच है, ये क्या है, स्मार्ट अप्रोच है। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन नंबर बी और सी आपका, सॉरी बी, बी और डी कैंसिल आउट हो चुका है। हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए और डी का, मतलब हम सीधा चेक करेंगे तीसरा, हम दूसरे को चेक ही नहीं करेंगे, बिकॉज हमारा ऑप्शन जो दिया गया है ओनली फर्स्ट दिया गया है या फिर ओनली फर्स्ट एंड थर्ड दिया गया है, दैट मीन्स हम सीधा तीसरा, तीसरे को चेक कर रहे होंगे। नो माउस इज कीबोर्ड बोला गया, कोई माउस कीबोर्ड नहीं है ऐसा बोला गया है। और माउस का प्रतिबंध ऑफकोर्स यहाँ पे जब कीबोर्ड से था तो कोई भी कीबोर्ड भी जो होगा वो भी माउस नहीं होगा, ठीक है ना। नो कीबोर्ड इज माउस का मतलब क्या है, no mouse is keyboard, that means कि यहाँ पे तीसरा क्या है, बिल्कुल सही है। अगर तीसरा सही है तो पहला और तीसरा मतलब ऑप्शन नंबर सी को हम यहाँ पे करेक्ट कर देंगे। बढ़िया सवाल था, मतलब मैं यहां से ये बताना चाह रहा हूं आपको, कई बार होता यह है कि हमें सारे विकल्प को चेक करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप ऑप्शन पे ध्यान रखेंगे, एक आपने निष्कर्ष को गलत काटा या फिर जज किया आपने, उसको सही या गलत जज करने के बाद ऑप्शन को चेक कीजिए, आप ऑप्शन कैसे कैसे रखे गए हैं। आपने देखा, हमने जब पहला निष्कर्ष चेक किया, हमने देखा वो सही है, तो हम ऑप्शन नंबर जो बी है जिसमें कहा गया only second and third follows, इसका ऑप्शन नंबर जो बी दिखाया है वो कह रहा है कि भाई सिर्फ दूसरा या तीसरा सही है। दूसरा तीसरा सही होने का मतलब है पहला सही नहीं है, जबकि पहला यहाँ सही हो चुका है, इसका मतलब option number B cancel out हो जाएगा। उसी प्रकार ऑप्शन नंबर जो डी है वो भी कैंसिल हो जाएगा, बिकॉज उसमें कहा गया ओनली सेकंड फॉलोज, जबकि यहाँ पहला सही हो चुका है। तो बहुत क्लियर है यहाँ पे कि हमारे पास ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी जो हम है तुरंत काट सकते हैं वहीं पे। अब हमारे पास कॉन्सेंट्रेशन से देखा है तो ओनली फर्स्ट हमारा जो है वो कहना भी पाप हो जाएगा, गलत हो जाएगा। हम क्या करेंगे, ऑप्शन नंबर सेकंड चेक नहीं करेंगे, हम यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड को चेक करेंगे, बिकॉज दो ही विकल्प बचे हुए हैं। पहले विकल्प में कह रहा है कि भाई only first follow, second option number C में कह रहा है only first and third follows, ठीक है। तो हमारे पास थर्ड को चेक करेंगे, नो माउस इज कीबोर्ड बोल दिया हमने, क्लियर कर दिया उसको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर पांचवा आपके स्क्रीन पे है, जल्दी कीजिए प्लीज। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पांचवा जो है ये फिफ्थ क्वेश्चन है, और ये पांच सवाल देखिए यहाँ पे ऑल कप्स आर स्टार बोला जा रहा है। क्या बोला जा रहा है, all cup are star, that means यहाँ पे एक कप हो गया, all cup are star, some star, ये आपका स्टार है, सम स्टार आर सन बोला गया है, and no sun is glass बोल दिया गया। उसके बाद लास्ट में कह रहा है सम ग्लासेस आर टेबल, यहाँ पे ग्लासेस जो है टेबल है, ये आपको बोला गया है, ठीक है। क्लियर है बात, ये आपका वेन डायग्राम तैयार हो चुका है, क्लियर।
चार निष्कर्ष दिए हुए हैं, उस पर चार विकल्प आपके सामने दिख रहे होंगे। Only first and second, only first second third follows, only either first and third follows, only either second third follows. Check करते हैं करेक्ट आंसर क्या होगा। सम टेबल आर स्टार, बोला कुछ टेबल ऐसे हैं जो स्टार हैं, बिल्कुल नहीं है भाई, पहला गलत हो जाएगा। जब पहला गलत हो गया तो ओनली फर्स्ट एंड सेकंड कहना बिल्कुल गलत हो जाएगा, या फिर ओनली फर्स्ट सेकंड थर्ड कहना गलत हो जाएगा। हम दो ऑप्शन आराम से काट सकते हैं यहाँ पे। सिर्फ पहला ऑप्शन चेक किया हमने और वहां कह रहा है भाई पहला तो गलत हो जाएगा, पहला गलत है तो फॉलो तो करेगा नहीं। हम देखते हैं ऑप्शन नंबर सेकंड क्या कह रहा है। सम ग्लासेस आर कप, बोला कुछ ग्लास ऐसे हैं जो कप हैं, बिल्कुल नहीं, ग्लास और कप में कोई रिलेशन नहीं है, जब रिलेशन नहीं है तो ये आपका रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है बात। बोला नो टेबल इज स्टार, बोला टेबल स्टार तो हमने पहले गलत काट दिया, रिलेशन नहीं था, लेकिन हमारे पास देख रहे हैं टेबल यहां भी स्टार यहां भी, टेबल यहां भी स्टार यहां भी, यहां पे सम यहां पे नो, इसका मतलब पहला और तीसरा जो होगा वो आइदर कैरी करेगा। अगर पहला और तीसरा आइदर कैरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो उसको करेक्ट करके निकल जाएंगे। मतलब ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर फिर से हो जाएगा। इसमें कहा गया only first and third follows, because यहाँ पहला हमने गलत काट दिया था ऑलरेडी, वहां पे उसी एलिमेंट्स के साथ एक और निष्कर्ष था, निष्कर्ष संख्या तीसरा देखिए आप, यहाँ पे कहा गया है no table is star, table और स्टार, टेबल स्टार पहले तीसरे दोनों में ही है, और वहां पे सम है और वहां पे नो है। सम नो हमेशा क्या करता है, आइदर कैरी करता है, अगर दोनों निष्कर्ष गलत काटे जाए तो। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास पहला और तीसरा में लगा देंगे आइदर, मतलब विकल्प संख्या तीसरा जो है ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। सुग्रीव कह रहे हैं सर यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होना चाहिए, either second and fourth, fourth, second and third, second और थर्ड यहाँ पे आ, कप और ग्लास है पहले सेकंड में, और यहाँ पे सन एंड कप है, तो कैसे सही हो सकता है वो? रानी चौधरी आपने भी ऑप्शन नंबर डी कहा है जो कि गलत है। भाई देखो यार, Syllogism एक ऐसा चैप्टर है जहां पे कुछ नियम है। जैसे नियम क्या क्या है देखो यहाँ पे मैं कुछ नियम बताता हूं आपको। जैसे नोट नंबर वन यहां देखिए क्या कहता है, whenever there, there is no relation between any two elements according to the Venn diagram, all the type of definite conclusion will be treated wrong, or you can say can't say, whereas all type of possible conclusion between the same will be treated wrong. अर्थात हिंदी में समझाता हूं आपको इसका मतलब क्या है। अगर मान लो दो एलिमेंट है, सम ए, तीन एलिमेंट है, ए बी और सी, इन तीनों में सम लगा हुआ है, some A R B, some B R C, ऐसा बोला गया है। तो ए और सी में यहाँ पे रिलेशन नहीं है, और जब भी किसी दो एलिमेंट में रिलेशन नहीं है उसका मतलब ये हो गया कि उनके बारे में कोई भी वास्तविक बात सही नहीं हो पाएगी। हिंदी में लिखा गया जब भी किसी वेन आरेख के अनुसार किसी भी दो एलिमेंट के बीच, दो तत्वों के बीच कोई संबंध नहीं होता है, उसके बीच के तमाम निष्कर्ष जो होंगे वो क्या होंगे, वास्तविक निष्कर्ष जो होंगे गलत हो जाएंगे। तमाम वास्तविक निष्कर्ष कुछ भी बोला जाए, सम ए आर सी बोला जाएगा तब भी गलत होगा, ऑल ए आर सी बोला जाए तब भी गलत होगा, नो ए आर सी बोलेगा तब भी गलत, and some A R not C बोलेगा तब भी गलत। यह हमारे पास नोट नंबर वन यही कहता है आपका। ठीक है, क्लियर, ओके। और ये तीन नोट मैं आपको दे रहा हूं यहाँ पे, इस तीन नोट के बारे में मैं डिस्कस करूंगा किसी क्लास में। मैं जब आपके पास रात में नौ बजे मिलूंगा तो इस तीनों नोट को मैं प्रॉपर्ली डिस्कस करूंगा नाइन पी एम पे। Syllogism के पूरी विस्तार में डिस्कशन होगी वहां पे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो इन तीनों नोट को आपके पास रख लीजिएगा, इसको पढ़िए, समझिए इसके बारे में क्या कह रहा है। No relation that means no comment, और एग्जैक्टली बिल्कुल सही बात है।
<laughs> और ये नोट थ्री कहता है कि ऑलरेडी एग्जिस्टेंस, कहाँ जहीं जहाँ पर भी पहले से ही रिलेशन एग्जिस्ट करेंगे वहाँ पे संभावनाएँ काम नहीं करेंगे, है ना, वहाँ संभावनाएँ काम नहीं करेंगे। मतलब मान लो यहाँ पे दिया गया all A R B statement है, निष्कर्ष कहता है some A are B, some A are B is a possibility, इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये रॉन्ग हो जाएगा। भाई जब सारे के सारे ए बी हैं तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे सम ए आर बी कहने की जहमत नहीं उठा सकते, ठीक है, क्लियर है बात। चलिए, जो लोग एनटीपीसी के बैच के बारे में पूछ रहे थे मुझसे कि सर एनटीपीसी का बैच लेके आइए, तो एनटीपीसी का बैच आ चुका है और ये वो बैच है जो यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है जल्द ही, मतलब कि 19 अक्टूबर से ये बैच शुरू हो जाएगी। इस बैच में क्लासेस शुरू हो जाएंगी 19 अक्टूबर से, मतलब अभी इसका चल रहा है एडमिशन। एडमिशन इसका ओपन है, आप इसमें बैच में जाके एडमिशन ले सकते हैं। इस बैच में एडमिशन लेने के लिए आपको करना क्या है, Adda247 के ऐप पे जाना है, वहां पे जाके सर्च कर लीजिएगा RRB NTPC, या फिर ये बैच आपको नजर भी आ जाएगा। लाइव क्लास में जाके चेक कीजिएगा, ये बैच आपको नजर आ जाएगा। इस बैच में आपको मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए करना क्या है, इस कोड का इस्तेमाल कर लेना है you one double eight. आपको जहाँ पे गेट ऑफर्स लिखा रहता है वहां पे जाके आप इस, इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस कोड का इस्तेमाल करके आप इस बैच में मैक्सिमम डिस्काउंट, मतलब कह सकते हैं ना, इस बैच का जो फीस होगा वो नियर अबाउट 500 पड़ेगा, सिर्फ 500, बहुत कम फीस में आपको पूरी RRB NTPC क्रैश कोर्स, मतलब अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप बैंक की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप एनटीपीसी की ही तैयारी कर रहे हैं, तो ये बैच आपके लिए बहुत ही अच्छा बैच होगा, because ये क्रैश कोर्स है। इस ड्यूरेशन में जब तक ये एग्जाम होती है तब तक, मतलब इसका बैच का जो शेड्यूल है वो पंद्रह अक्टूबर, पंद्रह दिसंबर तक रखा गया है। उस बीच में पूरा सिलेबस को कवर किया जाएगा, चाहे वो जीएस हो या फिर वो आपके पास रीजनिंग हो या फिर मैथ्स हो, तमाम सिलेबस को, पूरे सिलेबस को यहाँ पर प्रॉपर्ली कवर किया जाएगा। ये जो बैच है ये आपके एनटीपीसी महापैक के अंदर भी नजर आएगा, ठीक है ना। ये RRB NTPC का जो महापैक है, अगर मैं तो कहूंगा कि आपको RRB NTPC का महापैक लेना चाहिए, because ये सीबीटी वन, सीबीटी टू सबको ये कैरी करेगा। और अगर एनआरए एससीटी का अगर कुछ बैच आता है तो वो भी आपको इसके अंदर मिल जाता है। एनआरए सीटी का अगर कोई भी बैच आएगा तो आपको ऑफकोर्स एनटीपीसी महापैक, एसएससी महापैक सबके अंदर एनआरए सीटी का बैच आपको मिल जाया करता है। बैच में होने से फायदा क्या होता है कि आपको वहां पे Test Series से लेकर लाइव क्लास से लेकर, लाइव क्लास तो मिल ही जाता है, साथ में Test Series मिल जाया करते हैं, Video Courses मिल जाया करते हैं और eBooks मतलब जो किताबें हैं वो भी मिल जाया करती हैं, ठीक है। So the way, uh, the way we should, uh, target this particular examination, that means कि your RRB NTPC examination is very much important, क्योंकि भाई आपको अभी शांति नजर आ रही होगी, लेकिन यही शांति वाला वक्त जो है वो आपको तैयारी में लगाना है, because जब नोटिफिकेशन आता है तब तो हर कोई दौड़ रहा होता है, ठीक है। जब नोटिफिकेशन आता है तब तो हर कोई तैयारी कर रहा होता है, लेकिन विजेता लोग जो होते हैं, जो जीतने वाले बच्चे होते हैं, जीतने वाले बच्चे क्या करते हैं, वो हमेशा, अ, पहले से तैयारी कर रहे होते हैं। जब एग्जाम का नोटिफिकेशन आता है तो वो क्या करते हैं, सिर्फ वहां पे मॉक लगा रहे होते हैं। तो ये कोशिश कीजिए कि नोटिफिकेशन आने तक, जब फाइनली आपके पास जब डेट आएगा एनटीपीसी एग्जामिनेशन का, ऑफकोर्स ये एक महीना चलेगा एग्जाम कम से कम, हो सकता है कि आपका एग्जाम कहीं बाद में पड़ रहा हो, तब भी ध्यान रखिएगा इस बात का, आपको उस वक्त लगातार सिर्फ मॉक लगाना हो, उससे पहले सिलेबस को में कोई कमी ना रह जाए, पूरे सिलेबस को प्रॉपरली कंप्लीट कीजिए और उस तैयारी के लिए लगे रहिए जो तैयारी आपको करके एग्जाम क्वालिफाई करनी है, जो कि मॉक लगाना है। तो मॉक भी आपको यहाँ मिल जाया करता है, सारे Test Series आपको मिल जाया करते हैं, तो वन स्टॉप सॉल्यूशन कह सकते हैं आप इसे, ठीक है ना।
आपका ये वन स्टॉप सॉल्यूशन है एनटीपीसी का महापैक। इस एनटीपीसी के महापैक को भी कहाँ जाके सर्च करेंगे, आप हमारे ऐप में जाइए, वहाँ जाने के बाद आप सर्च कीजिए वहाँ पे RRB NTPC का महापैक, या फिर सर्च नहीं भी करेंगे आप तो लाइव क्लास में जाएंगे तो वहाँ पे शुरुआत में नजर आ जाए आपको RRB NTPC का महापैक। स्क्रॉल कर लीजिएगा, थोड़ा सा दिख जाएगा ये, इसको जल्दी जाके एनरोल कर लीजिएगा बिकॉज अभी चल रहा है अच्छा खासा ऑफर, seventy, seventy five percent, seventy two percent के आसपास ऑफर्स हैं। आप फटाफट जाके एनरोल कीजिए आप इसमें, और डिस्काउंट के लिए वही कोड लगा लीजिएगा यू वन डबल एट, चाहे आप SSC महापैक ले रहे हो या RRB NTPC का महापैक ले रहे हो या फिर इस बैच में इंडिविजुअल आप एनरोल कर रहे हो। क्रैश कोर्स है और बेहतरीन है, मतलब मैं कहूँगा पूरे सिलेबस को मैथ्स जीएस जो 40 नंबर का है, ये 40 नंबर का यहाँ पे है, ये आपका 30 नंबर का है, ये भी आपका 30 नंबर का है। हमें एक टारगेट करना है 70 नंबर के आसपास पूरे इस एनटीपीसी की परीक्षा में, तब जाके हम सिक्योर होंगे, बिकॉज कंपटीशन बहुत तगड़ी होने वाली है इस बार, बिकॉज जॉब का कितना किल्लत है मार्केट में आप सबको मालूम है। तो RRB NTPC का जो एग्जाम होगा ये वरदान बन के आएगा उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। तो ऐसा ना हो जाए कि जो बाद में तैयारी को शुरू करना शुरू किया है वो जीत जाए। उसके लिए करना क्या है, आपको प्रॉपर सिलेबस को एक बार कंप्लीट करना है, और अगर मान लो आपकी तैयारी चल रही है लेकिन बचा खुचा जो भी कॉन्सेप्ट है उसको क्लियर करना है बिल्कुल, तो आपको इस बैच में होना चाहिए मेरे हिसाब से। RRB NTPC क्रैश कोर्स है और ये बैच आपकी 19 अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है, 10 से 3 पीएम चलेगी। इसमें एक आध घंटे का गैप भी होगा, लेकिन जीएस के 2 घंटे, मैथ्स का 1 घंटा, रीजनिंग का 1 घंटा डेली चलता रहेगा रेगुलर, ठीक है। चलिए, जो बच्चे नए जुड़े हुए थे सब्सक्राइब कर लें डेली मिलने के लिए मुझसे। मेरे RRB NTPC को लेकर यूट्यूब पे जो फ्री क्लास चलती है मेरी रात में 9 बजे चलती है, और पेड बैच आपको नजर आ रहा है यहाँ पे RRB NTPC वाली, ठीक है। तो बच्चे नए बच्चे सब्सक्राइब कर लें, जो पुराने बच्चे हैं जुड़े रहें, जो बच्चे नए हैं वो अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। आराम से आराम से कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए मुझसे मिलते रहें रात 9 बजे और दिन में 12 बजे। Thank you so much, bye bye, take care, study well and blessings.